देवरानी जेठानी की कहानी। एक देवरानी और जेठानी में किसी बात पर जोरदार झगड़ा हो गया। बात इतना बढ़ गई कि दोनों ने एक दूसरे का मुंह तक नहीं देखने की कसम खा ली और अपने अपने कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। थोड़ी देर बाद जेठानी के कमरे के दरवाजे पर खटखट हुई। जेठानी ने ऊंची आवाज़ में बोला, कौन है? बाहर से आवाज़ आई, दीदी मैं। जेठानी ने जोर से दरवाज़ा खोला और गुस्से में बोली, अभी तो बड़ी कस्में खा कर गई थी, अब यहाँ क्यों आई हो? देवरानी ने कहा, दीदी सोच कर तो वही गई थी, लेकिन मुझे अपनी माँ की कही एक बात याद आ गई। माँ ने कहा था, जब भी किसी से कुछ कहा सुनी हो जाए तो उसकी अच्छाइयों को याद करें, और मैंने भी वही किया। मुझे आपका दिया हुआ प्यार ही प्यार याद आया और मैं आपके लिए चाय लेकर आ गई। बस फिर क्या था, दोनों रोते रोते एक दूसरे के गले लग गई और फिर साथ बैठकर चाय पी। यह कहानी हमें यही शिक्षा देती है कि बिगड़ती परिस्थितियों में भी थोड़ी समझदारी दिखाई जाए तो संबंध जीवन भर बने रहेंगे। Thank you.